लोकसभा चुनाव में महज कुछ महीने का समय बचा है। नेपाली मीडिया से मिल रही जानकारी के मुताबिक ये अनुमान लगाया जा रहा है कि पीएम मोदी चुनाव से पहले नेपाल दौरे पर जा सकते हैं। सूत्रों की माने तो फरवरी के आखिरी सप्ताह या मार्च के पहले सप्ताह में पीएम मोदी काठमांडू दौरा कर सकते हैं, जिसके लिए नेपाल के प्रधानमंत्री पुष्प कमल दहल प्रचंड ने पीएम मोदी को आमंत्रण दे दिया है। मिल रही जानकारी के मुताबिक पशुपतिनाथ के दर्शन के बाद पीएम मोदी अपने तीसरे चुनाव का प्रचार प्रसार शुरू करेंगे। मिल रही जानकारी के मुताबिक पशुपतिनाथ दर्शन के बाद पीएम मोदी अपने तीसरे चुनाव का प्रचार प्रसार शुरू करेंगे। सूत्रों से मिल रही जानकारी की माने तो इस यात्रा को लेकर तैयारियां पहले से ही शुरू कर दी गई हैं। वहीं दावा ये भी किया जा रहा है कि 24 से ज्यादा भारतीय सुरक्षा अधिकारी पिछले सप्ताह नेपाल की यात्रा पर पहुंचे थे, जहां उन्होंने तैयारियों का जायजा लिया था। नेपाल के पीएम ने पीएम मोदी को पिछले साल जून में ही नेपाल आने का न्योता दे दिया था। वहीं मिल रही जानकारी के मुताबिक ये यात्रा राजनीतिक से ज्यादा धार्मिक यात्रा रहने वाली है। बता दें कि इससे पहले साल 2014 चुनाव के बाद और लोकसभा चुनाव 2019 से पहले भी पीएम मोदी पशुपतिनाथ के दर्शन के लिए पहुंचे थे, जहां उन्होंने काफी देर तक पूजा अर्चना की थी। इसके बाद उन्होंने 2022 में भी नेपाल यात्रा तय की थी। वहीं विदेश मंत्रालय के सूत्रों से मिल रही जानकारी के मुताबिक पीएम मोदी निश्चित रूप से नेपाल दौरे पर रहेंगे। ये यात्रा तभी टल सकती है अगर भारत में किसी तरह की कोई अप्रिय घटना घट जाए। हालांकि दोनों देशों की तरफ से अभी कोई आधिकारिक पुष्टि नहीं की गई है।